हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को percentage का जो बेसिक क्लास चल रहा है उसका पार्ट टू कराने वाला हूँ दोस्तों। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि percentage को एक तरह से बोला जाता है कि ये अर्थमेटिक का रीढ़ का हड्डी होता है, ठीक है। रीढ़ का हड्डी कहने का मतलब ये होता है कि पूरा अर्थमेटिक जो है एक तरह से इसके ऊपर टिका हुआ है। बहुत सारा चैप्टर का रिलेशन जो है इस चैप्टर से है। तो इस चैप्टर को आप जितना अच्छा से पढ़ेंगे, जितना ज़्यादा पढ़ेंगे, आपको उतना ज़्यादा अर्थमेटिक में हेल्प मिलेगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग आज कुछ बेसिक क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन हम लोग के पास है 420 का 25 प्रतिशत प्लस 600 का एक बटा दो बराबर वाट। तो यहाँ देखिए percentage है, बटा है, सब कुछ एक साथ मिला हुआ है। करना कैसे होता है ध्यान दीजिएगा। 420 का 420 लिखेंगे, का मतलब क्या होता है दोस्तों, गुना होता है, ठीक है। फिर 25 परसेंट है तो परसेंट हटाते हैं तो उसके बदले में बट्टे में 100 देते हैं। प्लस अगर आ गया है बीच में या माइनस तो इसका पार्ट इधर अलग हो जाएगा ये, तो ये 600 फिर का है तो इसका इंटू एक बटा दो। कहीं कैंसिल होता तो कर लेते हैं। देखिए 25 से कट जाता है ये चार बार में, चार से ये कट जाता है दोस्तों चार एक जीरो और पाँच, ठीक है, एक सौ पाँच बार में। जबकि दो से ये काट देंगे हम लोग तो कट जाएगा तीन सौ बार में। तो इधर एक सौ पाँच है और इधर कितना है, तीन सौ है। क्या कर देना है, दोनों को प्लस कर देना है क्योंकि बीच में प्लस का साइन है। तो चार सौ पाँच आएगा दोनों को जोड़ के दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन समझ में आया होगा। देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी चार सौ पाँच, ठीक है दोस्तों। देखिए बेसिक क्लास चल रहा है इसलिए पूरा आप लोग को बेसिक से जीरो लेवल से बता रहा हूँ। क्वेश्चन समझ गए दोस्तों। तो ये उसी पैटर्न का आपके पास प्रैक्टिस क्वेश्चन है, इसे बनाएं और जो भी आंसर आता है उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है उसी टाइप का है, बस वहाँ प्लस था, यहाँ पे अब क्या करना होगा हम लोग को माइनस करना है, ठीक है। 640 का एक बटा दो, तो कैसे लिखेंगे हम लोग, 640 का मतलब क्या है, गुना एक बटा दो का एक बटा दो ही रहेगा ये, तो माइनस का माइनस, फिर 700 का मतलब गुना है दोस्तों, 25 प्रतिशत है तो प्रतिशत के लिए क्या बताए थे अभी, हटाने के लिए बटे में 100 देते हैं। ये दो जीरो से दो जीरो तो कट जाएगा यहाँ पे, इस दो से इसको काटेंगे तो कटेगा दो से तीन बार में, दो बार में और एक जीरो। क्या आता है देखिए, इधर आएगा 320 माइनस पच्चीस सत्य होता है दोस्तों एक सौ पचहत्तर, ठीक है। अब इस दोनों को जब माइनस कर देंगे हम लोग, कितना है आपके पास देखिए 320 और माइनस एक सौ पचहत्तर, तो हम लोग के पास आएगा एक सौ चालीस पाँच, एक सौ पैंतालीस, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर देखिए कौन सा सही होगा, इसके लिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी दोस्तों आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा।
क्वेश्चन समझ गए हैं तो ये जल्दी से क्वेश्चन को बनाएं, आपके लिए है, और आंसर को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। देखिए अब थोड़ा सा अलग क्वेश्चन आ गया है। तीन हज़ार छः सौ का मतलब गुना सात बटा नौ, फिर से एक बार का है, फिर से गुना दे देंगे, और क्या है पैंतालीस परसेंट, तो बटे में क्या होता है परसेंट के बदले में सौ। अब काट छाट करते हैं कहीं अगर होता है तो देखिए नौ से पहले ये दो जीरो दो जीरो तो कट जाएगा दोस्तों यहाँ पे, और नौ से काट लेते हैं इसको हम लोग चार बार में, ठीक है। क्या मिला हम लोग का फाइनली, चार गुने सात और गुने में पैंतालीस, ठीक है, चार गुना सात गुना पैंतालीस ये मिला है। तो देखिए सबको गुना करेंगे जब हम लोग, तो हम लोग के पास आएगा एक हज़ार दो सौ साठ, ठीक है। एक हज़ार दो सौ साठ देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आया होगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन समझ गए हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए है, प्रैक्टिस के लिए है आपका, इसे प्रैक्टिस करें और जो भी आंसर आएगा उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें दोस्तों। आपके सभी कमेंट को मैं चेक करता हूं दोस्तों, इसलिए कमेंट करना ना भूलें। देखिए अब क्वेश्चन थोड़ा सा अलग आ गया, सभी बेसिक क्वेश्चन है अलग अलग टाइप का और सब percentage का है, ठीक है। ये क्या है हम लोग को देखिए एक हज़ार छः सौ का मतलब क्या गुना, अब ये परसेंट ही कितना नहीं पता है तो एक्स परसेंट है तो एक्स परसेंट के बदले में बटे में सौ और बराबर में है सिक्स सेवन टू छः सौ बहत्तर। ये दो जीरो से दो जीरो काट देते हैं हम लोग, बराबर रहने पे दोस्तों देखिए हम लोग ऊपर ऊपर काट सकते हैं, मतलब ये सोलह और छः सौ बहत्तर आपस में कट सकता है। सोलह से देखिए काटते हैं, सोलह चौके चौंसठ, तीन और दो, सोलह दूनी बत्तीस, तो x का वैल्यू क्या आ रहा है हम लोग के पास फोर्टी टू परसेंट, मतलब ये कितना है इसका बयालीस परसेंट है। किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग समझ गए होंगे अच्छी से दोस्तों, अच्छी तरह से समझ में आया होगा आप लोगों को, कहीं कोई दिक्कत या परेशानी नहीं हुई होगी। कहीं भी कोई दिक्कत हो दोस्तों तो उसके लिए भी आप कमेंट कीजिए, आपके सभी कमेंट का आपको जवाब जरूर मिलेगा। ये आपके प्रैक्टिस के लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन है, इसे बनाएं और आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें अपना आंसर। देखिए ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन लगता है सभी को, को ऐसा क्यों, क्योंकि इसमें रूट आ गया है। बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं इस रूट को देखकर कहीं क्वेश्चन को छोड़ देते हैं दोस्तों। तो देखिए बनाइएगा तो बहुत आसानी से बनेगा, ठीक है, सिर्फ समझने का काम है आपका।
160 का 160 का मतलब गुना, अंडर रूट में है, चलिए वाट मान लेते हैं इसको, एक्स है। परसेंट के लिए वही नियम है, बटे में सौ। बस ध्यान से देखिए, बस समझते जाइए। 64 को दो से डिवाइड करके ही लिख देते हैं डायरेक्ट, कितना आएगा इधर, तो इधर आ जाएगा चौंसठ बत्तीस, ठीक है। एक जीरो से ये एक जीरो कट गया। अभी हम लोग देखे थे कि जब बराबर होता है तो ऊपर ऊपर काट सकते हैं, तो सोलह और बत्तीस आपस में तो कटने वाला है, कट जाएगा दो बार में। तो फाइनली क्या मिलता है देखिए, अंडर रूट एक्स, ये दस और दो आपस में क्रॉस में है तो गुना हो जाएगा, तो दस दूना हो जाएगा दोस्तों बीस। अब ये रूट को उधर भेज देंगे तो उधर जा करके बन जाएगा स्क्वायर, मतलब कि बीस का हो जाएगा स्क्वायर। तो बीस का स्क्वायर देखिए दोस्तों, एक्स बराबर क्या होता है हम लोग के लिए अब चार सौ, क्योंकि बीस का स्क्वायर होता है चार सौ, ठीक है। किस ऑप्शन में है देखिए, ऑप्शन नंबर बी में है, तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब ऐसा क्वेश्चन आप नहीं छोड़िएगा एग्जाम में। चलिए अगर समझ गए हैं दोस्तों तो ये सेम पैटर्न का एक क्वेश्चन है आपके लिए, इसे बनाइए ताकि आपको भी समझ में आए दोस्तों कि आप क्वेश्चन इसी तरह समझें कि नहीं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट करें, और इस वीडियो में अगर पहली बार आए हैं, इस चैनल में पहली बार आए हैं दोस्तों आप, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसी प्रकार के नए नए वीडियो पाने के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत।